Hello everyone, Welcome back to my YouTube channel आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे लेट्रोजोल टेबलेट के बारे में जो लेट्रोजोल टेबलेट है ये इन फर्टलिटी के टीटमेंट में दिया जाता है प्रेगनेंसी कंसीब करने के लिए दिया जाता है अगर आपका प्रेगनेंसी का टीटमेंट चल रहा है और आप कंसीब नहीं कर पा रहे है तो डॉक्टर के यहां जब आप कंसल्टेशन में जाते हैं तो डॉक्टर आपको लेट्रोजोल, क्रोमीफन्सेट्रेट, जैसे सौल्ट कुछ आपको प्रेसक्राइब करते हैं यह दो चीजें जो हैं यह बहुत ही ज़ादा important होती है जब आप infertility का treatment ले रहे होते हैं क्योंकि अगर आप time का ध्यान नहीं रखेंगे आपका जो ovulation है वो हो जाएगा उस दौरान अगर आप relation नहीं रखते हैं तो आपको conception नहीं होता है तो लेटरोजोल यह breast cancer में भी यूज होता है लेकिन इसका जो infertility के treatment में यूज देखा गया है यह result बहुत ही ज़्यादा positive आते हैं क्योंकि ज़्यादा तर लेटरोजोल ही prescribed किया जाता है और इससे conceive भी होता है इसके result बहुत ही ज़्यादा positive मिलते हैं तो जो लेटरोजोल का काम होता है अगर आपको PCOD PCOS की problem है अगर आपके mensis irregular है hormones imbalance की problem है अगर आपको एक साल से ज़्यादा try करते हो गया है आपको conceive नहीं हो रहा है तो आपके अगर egg quality improved नहीं हो रही है in fact अगर PCOD PCOS में क्या होता है कि आपके छोटी छोटी से follicles बनते हैं लेकिन उन में से कोई भी follicles इतना mature नहीं होता है कि वो ovulation आपका हो सके तो जिस कारण से आपको conceive नहीं होता है तो जो लेटरोजोल है इसका काम यह होता है कि आपके एग की जो एग है उसको proper mature करता है then maturity के बाद वो एग ovulation के लिए भी उसे force करता है तो इस लेटरोजोल को लेने से जब आप जो लेटरोजोल है उसको लेते हैं तो आपका एग भी आपका mature होता है और जब वो एग पूरी तरीके से mature हो जाता है तो वो अंडा आपका rapture भी हो जाता है और उस दोरान अगर लेने का प्रेंडमें का पीरेइट के दीन से इसको ले जाता है यह पांच टैबलेट च्छ मैं की एक इस त्रिफ होती है जो की तीसरे देन से लेकर के आपको आपको सातमे रिंट तक इसको लेना होता है तो तीसरा शौता फ्लाश मैं शट्मा साथ मैं यह शात दिन तक तो आपको ये ध्यान रखना है कि यह लेने के लिए और आडळ ले जैसे कि 8-9 बाज़े बीच नरे ऐसे लिए बाज लेकिन जबू आप गलए इस ताइम से नो बज़ेश्ड लेना ही ले तो आपको यह तो आप को और फॉरी जैसी तो आपको निस्चत है तो अपर निस्चत है तो यह ङुर्शू Chi लेने के बाद अब आपको इस बात द्धैन दे ना बहुत जरुरिएा अगर आप लेटरो ले रहे हैं यहां हम लेटरो जोल की बात कर रहे हैं तो अगर रिलेशन में period के 10 में दिन से रहना है, मैं एक दिन पहले बता रहे हूँ ताकि किसी प्रकार का कोई miss होने का कोई चांस ना रहे। तो जब आप इस tablet को लें तो आपको period के दसमे दिन से relation बनाना इस्टार्ट करना है और आप period के 20 से 22 दिन तक आप relation बना सकते हैं आप चाहे तो alternate day पर बना सकते हैं और अगर आप चाहे तो डेली भी बना सकते हैं वैसे alternate day पर भी बनाना कोई गलत नहीं है और daily बनाना भी गलत नहीं है daily बनाने की सला इसलिए नहीं दी जाती है कि जो sperm की quality होती है वो daily relationship में रहने से कुछ down हो जाती है लेकिन अगर आप एक दिन चोड़ कि एक दिन alternate day पर relation बनाते हैं तो जो sperm है वो 3-4 दिन तक survive हो जाता है लेकिन egg ovulation होने के बाद आपको ये लेटर जोल लेने पर कुछ बिसेश बातों का ध्यान रखना है जैसे कि relation कब बनाना है और tablet की timing क्या रखनी है ये आपको बिसेश ध्यान रखना है तो इस वीडियो में बताई हुई जानकारी को आप बिसेश तर से follow कीजेगा जैसे कि आप का conception हो सके आप pregnancy conceive कर सके तो वीडियो को like कीजेगा चैनल को subscribe करके share जरूर करें